इस वीडियो में हम एक music player बनाने वाले हैं जो कि इन सारे music player जैसा ही होगा, पर इसमें एक ख़ास बात होगी कि आपने ये music player बनाया होगा, वो भी python की मदद से। अगर आप अभी तक इस वीडियो में बने हुए हैं तो इस वीडियो को लाइक करके कमेंट ज़रूर करिएगा कि आपको और ऐसे कौन से प्रोजेक्ट्स चाहिए। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपके पास python इंस्टॉल होना चाहिए और एक आईडीई होनी चाहिए। मैं इस वीडियो में विजुअल स्टूडियो कोड आईडीई यूज़ करूँगा। उसके बाद आपको एक फोल्डर बना लेना है। मैंने music player नाम का एक फोल्डर बना लिया और उसमें जाके ओपन विथ कोड पे क्लिक करना है। विजुअल स्टूडियो कोड के खुल जाने के बाद आपको एक यहाँ आके एक नया फाइल बना लेना है और मैं इसका नाम रखूँगा music player dot P Y. P Y Python extension है, आप कोई भी अपने हिसाब से कोई कूल नाम रख सकते हैं। फाइल बन जाने के बाद आपको टर्मिनल पे क्लिक करना है और न्यू टर्मिनल पे क्लिक कर देना है। टर्मिनल के खुल जाने के बाद आपको टर्मिनल पे लिखना है pip install play sound. Play sound एक python मॉड्यूल है जिसका यूज़ हम इस प्रोजेक्ट में करेंगे। तो मेरे में आ रहा है कि पिप इंस्टॉल प्ले साउंड मैंने लिखा, तो मेरे में आ रहा है कि ये प्ले साउंड मेरे में पहले से इंस्टॉल है, आप में इंस्टॉल होने लगेगा। फिर इसके इंस्टॉल होने के बाद आपको यहाँ लिख देना है from play sound, play sound import play sound. आपको ये लिखने के बाद एंटर मार देना है, जिससे आप नई लाइन पे आ जाएंगे और वहाँ लिखना है play sound, P L A Y S O U N D, play sound. मैंने प्ले साउंड लिखने के बाद मैंने अपने इस फाइल्स को खोल दिया। फाइल्स में मैंने म्यूज़िक में कुछ म्यूज़िक डाउनलोड किए हैं। आपको इसमें म्यूज़िक की ज़रूरत पड़ेगी तो आप अपने फेवरेट म्यूज़िक को डाउनलोड कर लीजिएगा। तो म्यूज़िक में आने के बाद जैसे कि मुझे ये फ्री फायर का म्यूज़िक डालना है तो मैं इस पर राइट क्लिक करूँगा और प्रॉपर्टीज़ पे जाऊँगा। प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद मैं इसका लोकेशन यहाँ से कर लूँगा कॉपी। हो जा, कॉपी कर लिया मैंने इसका लोकेशन, कंट्रोल सी, और इसे विजुअल स्टूडियो कोड में यहाँ आके पेस्ट कर दूंगा। यहाँ आके मैंने इसका लोकेशन पेस्ट कर दिया। तो ये जो बैक स्लैश लगा है इसे आपको डबल कर देना है हर जगह, क्योंकि सिंगल बैक स्लैश एक असाइनमेंट होता है python में, ऑपरेटर होता है एक python में। आपको ये बैक स्लैश कर देना है और लास्ट में डबल बैक स्लैश लगा के आपने जिस फाइल का नाम रखा है, जैसे कि मैंने यहाँ फाइल का नाम फ्री फायर रखा है तो आप यहाँ लिख देंगे फ्री फायर, तो लास्ट में डबल बैक स्लैश लगा के फ्री फायर। फ्री फायर लिखने के बाद आपको उसके आगे डॉट एम पी थ्री का एक्सटेंशन लगा देना है। एम पी थ्री का एक्सटेंशन लगा दिया आपने, कंट्रोल एस से सेव करना है और रन करना है।
तो ये रन हो गया और ये बजने लगा है, तो मैं इसे बंद कर देता हूँ।
The one.
तो आपने देखा कि मैंने जब इसे रन किया तो ये बजने लगा। तो हमने इसे एक MusicPlayer तो बेसिकली बना चुका है, पर हमें इसे एडवांस बनाने के लिए अभी कुछ कुछ करना पड़ेगा, मतलब कुछ लाइंस ऑफ python लिखनी पड़ेगी। तो हमने तो टू लाइंस ऑफ python में ही बना लिया, लेकिन हमें इसे एडवांस भी बनाना है। तो हम लोग इसके आगे लिख देंगे if else ladder का यूज़ करेंगे। हम लिखेंगे इफ़, इफ़ लिखने से पहले हम लोग इसका एक नाम दे देते हैं, जैसे order, order equals to input, enter your command, enter, enter the music which you want to play, which you want to play. तो यहाँ मैं यूज़र से पूछूँगा कि इनपुट में कि enter the music which you want to play, enter करिए म्यूज़िक जो आपको प्ले करना है। तो ये इनपुट होगा और इसके बाद हम लोग डाल देंगे कि if else ladder का यूज़ करके if order, if free fire, if free, एक मिनट, इसे इसमें डाल देंगे if free fire in order, if free fire in order, अगर फ्री फायर ऑर्डर में है, ऑर्डर जो हमने इनपुट किया उसमें है, तो फिर लिख दो, तो फिर इस वाली लाइन को एग्जीक्यूट कर दो। हमने इसे बोला कि अगर फ्री फायर ऑर्डर में है तो इस वाली लाइन को एग्जीक्यूट कर दो। तो जैसे हम लोग एक बार इसे यहाँ से बैक मारते हैं और कंट्रोल एस करके सेव करते हैं, तो देखते हैं क्या होता है। तो आप देख सकते हैं ये पूछ रहा है enter the music which you want to play. अब मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ free fire. So you can see, So आप लोग इसे देख सकते हैं कि जब से ही मैंने फ्री फायर लिखा ये बजने लगा।
The one.
तो अब अगर हम लोग आगे लिखेंगे एल एफ, एल एफ, हम लोग कोई और सॉन्ग को ले लेते हैं, जैसे believer, L F believer in command. अगर बिलीवर हुआ ऑर्डर में, in O R D E R, L F believer in order play sound, तो हम लोग इसी पाथ को कॉपी कर लेते हैं क्योंकि मेरे सारे सॉन्ग्स एक ही पाथ पे हैं। कंट्रोल सी कंट्रोल we, मैंने बिलीवर को पेस्ट कर दिया है, L F believer in order. तो मुझे बिलीवर का देखना पड़ेगा कि बिलीवर कहाँ है। तो आप देख सकते हैं मेरे पास बिलीवर है। जो सॉन्ग आपका इंस्टॉल्ड होगा आप वही चला सकते हैं। तो आपको सॉन्ग को डाउनलोड करना ज़रूरी है और इसे फोल्डर में डाल दीजिएगा। तो ये जो बिलीवर का एड्रेस है और जो मैंने एड्रेस ऊपर वाले में डाला है फ्री फायर सॉन्ग में, दोनों का सेम है क्योंकि दोनों एक ही फोल्डर में है। बस यहाँ से मैं फ्री फायर को हटा के बिलीवर डाल दूंगा, B L I E V E R believer मैंने डाल दिया। अब आगे हम लोग एक और सॉन्ग को पेस्ट कर लेते हैं, जैसे एल एफ L F grateful, F U L grateful, in order, in order. तो हम लोग वापस से इसी को पेस्ट कर लेते हैं और यहाँ से फ्री फायर को हटा के ग्रेटफुल लिख देते हैं। और ये रहा grateful, G R A T E F U L, grateful लिख दिया हम लोग ने। तो हम लोग ने अभी तक तीन सॉन्ग्स को डाल चुका है। और अगर आपको ऐसा MusicPlayer बनाना है जिसे आप अपने दोस्तों को भी दे सकें, तब आप, आपके दोस्तों को तो पता नहीं होगा कि आप में कौन-कौन से सॉन्ग्स इंस्टॉल्ड हैं, तो आपको ऊपर लिखना पड़ेगा प्रिंट वन करके one dot free fire, F R double E F I R E, free fire. आपको यहाँ लिखना पड़ेगा number of A V A I B L E available songs, A V A I L A B L E, number of available songs. इसका मतलब यह है कि कौन कौन से सॉन्ग्स इसमें अवेलेबल है। तो न्यू लाइन पे जाने के लिए हैश एन डाल देंगे, इससे न्यू लाइन पे आ जाएंगे फ्री फायर। ये आप चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं चाहते हैं तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन इसे आप लगा देंगे तो आपका ये थोड़ा और प्रोफेशनल दिखेगा। इसके बाद B E L I E V E R, आप इसमें अपने मन चाहे जित आपको जितने सॉन्ग्स डालने हैं आप उतने डाल सकते हैं। मैं बस तीन डाल के आपको दिखाऊंगा। और three dot grateful, G R A T E F U L, मैंने किया कि अब आप रुकिए, मैं आपको प्रिंट करके दिखाता हूँ फिर बताऊँगा। तो आप ये देख सकते हैं कि ऊपर आ रहा है one free fire, two believer, three grateful. अब पूछे enter your music which you want to play. अब आपके जैसे आप एक न्यू यूज़र हैं और आपने समझ लीजिए ये कोड नहीं लिखा है, तो आपको पता तो चलना चाहिए कि कौन कौन से सॉन्ग्स अवेलेबल हैं। तो जैसे आपने फ्री फायर यहाँ से देखा तो आप यहाँ लिख देंगे F R double E F I R E free fire, बजने लगा। अब हम लोग एक बिलीवर को भी ट्राई करेंगे। Believer, B E L I E V E R, believer, believer तो बचा नहीं, इसे देखना पड़ेगा हम लोग को। हम लोग ने शायद कहीं गलती की है। B L I V R, B L I V L F, believer in order, play sound, believer, believer song बजना तो चाहिए। B E L I E V E R, B E. अच्छा, हम लोग ने यहाँ स्पेलिंग मिस्टेक कर दी है बिलीवर की। तो आप स्पेलिंग जो आपने फोल्डर में डाली होगी, जो आपने म्यूज़िक फोल्डर में स्पेलिंग डाली होगी B L I V R, वही आप विजुअल स्टूडियो कोड में भी लिखिएगा बिलीवर, और आप यहाँ लिख देंगे which song you want to play, B L I E V E R believer. So.